राधे राधे दोस्तों दोस्तों आपने तो भरुआ करेला बहुत खाए होंगे, बहुत तरीके के खाए होंगे, लेकिन एक बार ये तरीका के बना के देखिए, आप लोगों को बेहद पसंद आएगी। और ये भरुआ करेला बिल्कुल कड़वा नहीं लग रहा है, बच्चे भी मांग मांग के खाएंगे। तो अगर इस तरह से आप बनाएंगे तो आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए दोस्तों, मेरे तरीके से आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो हमने ये भरवा करेला बनाने के लिए यहीं पे पांच ये करेला लिए हैं। तो ये हमने एकदम से डिफरेंट तरीके के karela bharwa बनाए हैं। आप यकीन मानिए, इस तरह से बनाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएगी। तो इस तरह से दोनों का ये आगे पीछे का हिस्सा काट के निकाल लेंगे और अपने करेला को अच्छे से धो लेंगे। तो हमने करेले को अच्छे से चार पांच पानी साफ़ कर लिए हैं धो के। उसके बाद से इस तरह से इसका छिलका निकाल देंगे। देखिए, छिलका हम फेंकेंगे नहीं, छिलके को हम यूज करेंगे भरुआ में। तो देखिए, इस तरह से सारे छिलके को निकाल लेते हैं। से देखिए, इसके बीच का हम पार्ट कट करेंगे। तो देखिए, चाकू की मदद से इस तरह से बीच में से इसे हम फाड़ लेंगे और इसका जितना अंदर का बीज ओज है सारे बीज को हम निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं। तो हमने एक चम्मच के सहायता से सारे बीज को निकाल लेंगे और जो इसका हार्ड वाला बीज होगा उसे हम निकाल के अलग कर लेंगे। देखिए, एकदम से खाली कर लेंगे और इसे रख लेंगे। देखिए, जो बीज का जो हार्ड वाला हिस्सा होता है उसे भी हम निकाल लेंगे। तो चलिए दोस्तों, इसी तरह से सारे करेले को अपने रेडी कर लेते हैं। तो देखिए, हमने सारे करेले के पार्ट को अंदर से निकाल लिए हैं और देखिए इसका छिलका और बीज इस तरह से रख लिए हैं। उसके बाद से यहीं पे हमने दो प्याज कट किए हैं इस तरह से लंबे लंबे स्लाइसेस में, इसे भी ले लेंगे और उसके बाद से हम इसे उबालेंगे। तो देखिए, इसे उबालने के लिए कढ़ाई या भगोने ले लीजिए। इसमें अपने करेला जो छिलका उतार के रखे थे, प्याज सबको डाल लेंगे और इसमें इतना पानी डालेंगे ताकि ये सब कुछ पानी के अंदर डूब जाए। उसके बाद से इसमें डालेंगे आधी चम्मच नमक और इसे अच्छे से मिला के ढक के इसे पाँच मिनट के लिए उबाल लेंगे। इस तरह से बनाएंगे तो आप लोगों को करेला बहुत पसंद आएगी। इस तरह से बनाने से करेला में बिल्कुल भी कड़वापन नहीं आएगी और टेस्ट में बहुत ही अच्छी आएगी। तो देखिए, अब मसाले तैयार करेंगे। तो एक जार लेंगे, इसमें एक चम्मच हमने सरसों लिए हैं काले वाला और एक चम्मच हम सौंफ लिए हैं। सौंफ से करेले की सब्ज़ी में टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। और उसके बाद से यहीं पर एक लहसुन की गांठ लिए थे, ये ले लेंगे और एक इंच अदरक का टुकड़ा है, उसे थोड़ा छोटे छोटे पीसेस में कट करके उसे डाल लेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक पेस्ट बना लेंगे। देखिए, तो चलिए इसमें थोड़ा सा पानी डाल के और इसका एक फाइन पेस्ट बना लेते हैं। तब तक उधर हमारे करेला भी उबल रही है। देखिए हमने मसाले भी पीस लिए हैं, इसे बाउल में रख लेंगे और इसे साइड करेंगे और अपने करेले को चेक कर लेते हैं। तो देखिए हमारा करेला भी अच्छे से उबल चुका है, प्याज, करेला, छिलका। तो करेले को देखिए हम इस तरह से अलग कर लेंगे, आसानी से ये अलग हो जाएगा। तो दोस्तों जब ये प्याज को आप उबाल के डालेंगे तो करेले में मीठा मीठा टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा और आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि आप karela ki sabji खा रहे हैं। तो देखिए सारा पानी हमने निकाल लिए हैं। अब हम अपने मसाले को तैयार करेंगे। हमने कढ़ाई को कर लिए हैं गरम और इसमें दो चम्मच सरसों के तेल डाले हैं और एक चम्मच जीरा डालेंगे और इस जीरे को अच्छे से तड़कने देंगे। उसके बाद से जो उबाल के रखे थे इसे डाल लेंगे प्याज और करेले के छिलके को और इसे एक मिनट के लिए तेल के साथ भूनेंगे। उसके बाद से कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो देखिए मसाले में हम क्या क्या ऐड करेंगे। तो एक चम्मच धनिया पाउडर लेंगे, चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, तीखा कम होता है। चम्मच हल्दी पाउडर लेंगे, इसमें आधी चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालते समय ध्यान रखेंगे क्योंकि हमने उबालते समय भी नमक ऐड किए थे। अब इसे मिक्स करेंगे। उसके बाद से जो पिसा हुआ मसाला था उसे डालेंगे। तो देखिए इस तरह से पिसा हुआ मसाले डाल लेंगे और थोड़ा सा मसाले को धो के पानी डाल लेंगे। इसमें पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि हमारा प्याज अच्छे से पक चुका है। बस अब इन सारे चीज़ों को मिक्स करेंगे और इसे अच्छे से भूनेंगे। इसे तब तक भूनेंगे कि मसाले में से तेल सेपरेट ना हो जाए। तो इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर अच्छे से पाँच से छः मिनट में मसाले अच्छे से रेडी हो जाएगा। आप देख सकते हैं पाँच छः मिनट में मसाले अच्छे से भून चुका है। इसे एक अलग प्लेट में निकाल लिए हैं। अब इस तरह से अपने करेले में भर लेंगे। देखिए इस तरह से सारे करेले में इसे अच्छे से भर लेंगे। देख सकते हैं सारे करेले में मसाले को भर लिए हैं। अभी एक धागा लिए हैं और धागे से हम इस तरह से करेले के बीच में बांध देंगे ताकि जो ये मसाले भरे हैं वो बाहर ना निकले। तो देखिए इस तरह से हम इसके बीच में इस तरह से धागे लपेट देंगे तो इसके मसाले बाहर नहीं आएगी और ये बहुत ही अच्छे से इसी में रहेगा। तो इसी तरह से सारे अपने करेले को बांध लेते हैं धागे से। हम क्या करेंगे, कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल लेंगे। आप चाहे तो करेले को डीप फ्राई भी कर सकते हैं, सेलो फ्राई भी कर सकते हैं या तावे पे थोड़ा सा तेल डाल के इसे फ्राई कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर सेलो फ्राई कर रहे हैं। तो एक चम्मच तेल डाले हैं और सारे करेले को डाल देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर तीन चार मिनट पकाएंगे। तो इस तरह से अलटते पलटते इसे तीन चार मिनट तक करेले को पका लेंगे क्योंकि करेला हमारा अच्छे से पक चुका है। बस तीन चार मिनट में ये अच्छे से पक जाएगा। ये एक तरफ पकते हुए दो मिनट हो चुकी है। अब इसे पलट देंगे इस तरह से और दो मिनट और एक तरफ पकाएंगे और उसके बाद से इसे कर लेंगे हम सर्व।
जी दोस्तों, हमारा भरवा करेला बन के हो गया रेडी। इसके धागे को हमने निकाल लिए हैं, तो आप देख सकते हैं क्या बना है। तो दोस्तों, हमारा ये रेसिपी कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और मेरे स्टाइल में एक बार ज़रूर बनाइएगा। तब तक के लिए आप लोग को ओके बाय।